आज काफ़ी शुभ दिन है क्योंकि आज ही के दिन मोक्ष का मोक्षदायक ऐसे दिन कृष्ण ने कुरुक्षेत्र में अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था। इसीलिए हमारा जो इस्कॉन का फिलोसफी है, गीता बेस्ड फिलोसफी, हम लोग पूरे वर्ल्ड में आज बड़े ही धूमधाम से मना रहे हैं Gita Jayanti, iskcon patna भी मना रहे हैं अभी आज।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation में हूं आपके साथ नरोत्तम। आज Gita Jayanti है, इसको लेकर पूरे देश में भव्य तरीके से Gita Jayanti मनाया जा रहा है। patna में आज iskcon temple में Gita Jayanti को लेकर काफ़ी खास तैयारी है। पूरा जो iskcon temple है उसको सजाया गया है। इस्कॉन मंदिर में इसको लेकर काफ़ी धूमधाम से पूजा पाठ किया जा रहा है, आरती किया जा रहा है। हम आपको तस्वीरें में दिखा रहे हैं कि जो श्रद्धालु हैं, जो श्री कृष्ण के भक्त हैं, वो गीता मंदिर में आरती कर रहे हैं। जो श्रद्धालु हैं उनकी पूरी भीड़ लगी हुई है और वहाँ Gita Jayanti के अवसर पर आज पूरे धूमधाम से Gita Jayanti मनाया जा रहा है। इसको लेकर जो मंदिर के पुजारी हैं, व्यवस्थापक हैं, उनसे हमने बात भी किया है। पहले सुनिए आप वो क्या कुछ कह रहे हैं।
हरे कृष्णा। सबसे पहले आज Gita Jayanti के अवसर Bihar वासियों को iskcon patna की तरफ से बहुत शुभकामना। और आज काफ़ी शुभ दिन है क्योंकि आज ही के दिन मोक्ष का मोक्षदायक ऐसे दिन कृष्ण ने कुरुक्षेत्र में अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था और इसीलिए हम लोग Gita Jayanti पूरे इस्कॉन पूरे वर्ल्ड में Gita Jayanti मनाते हैं। गीता का महत्व अभी इसलिए भी बढ़ गया, गीता कहते हैं जब भगवान के गाए हुए गीत को गीता कहते हैं। भगवान ने गीता में जिंदगी के जित-, जितनी समस्याएं हैं सबका समाधान बताया, ज्ञान योग, भक्ति योग, कर्म योग। इसीलिए हमारा जो इस्कॉन का फिलोसफी है, गीता बेस्ड फिलोसफी, हम लोग पूरे वर्ल्ड में आज बड़े ही धूमधाम से मना रहे हैं Gita Jayanti, iskcon patna भी मना रहे हैं। अभी आज हमारे साथ ग्यारह सौ लोग ने एक साथ सस्वर पाठ किया है गीता का सुबह से, और अभी गीता पे व्याख्यान होगा। हमारे जो अध्यक्ष हैं कृष्ण कृपा दास जी iskcon patna के, वो उनका व्याख्यान चल रहा है। और फिर दो बजे से हमने सबके लिए महाप्रसाद का भी आयोजन किया है। हरे कृष्णा, नंद गोपाल दास, इस्कॉन।
तो आपने सुना जो वहाँ के पुजारी हैं वो इसको लेकर खास तैयारी किए हैं। आज Gita Jayanti है और Gita Jayanti के दिन iskcon temple में काफ़ी खास तरीके से पूजा किया जा रहा है। बड़ी संख्या में श्रद्धालु के भीड़ जुटी हुई है। वहाँ पर लोग आरती कर रहे हैं। भगवान कृष्ण के जो श्रद्धालु हैं, जो उनके उपासक हैं, वो उनके आरती कर रहे हैं। भगवत गीता हमारे जीवन का कालजयी एवं शाश्वत सत्य है। सत्य का न तो कभी जन्म हुआ और न ही इसका अंत हुआ, किंतु हम इस दिन को सूत्रों के रूप में दिए गए इस कालातीत ज्ञान पर विचार करने, इसे समझने और आत्मसात करने के लिए एक अच्छे अवसर के रूप में लेते हैं। जयंती इक्यावन सौ साल पहले अद्भुत ज्ञान भगवत गीता के प्रकट होने के उपलक्ष्य में मनाया जाने वाला एक विशेष उत्सव है। भगवत गीता हमारे जीवन का कालजयी एवं शाश्वत सत्य है। सत्य का न तो कभी जन्म हुआ है और न ही इसका अंत होता है, किंतु हम इस दिन को सूत्रों के रूप में दिए गए इस कालातीत ज्ञान पर विचार करने, इसे समझ समझने और आत्मसात करने के एक अच्छे अवसर के रूप में लेते हैं। अभी आपने हमको दिखाया कि जो पुजारी हैं वो बता रहे हैं कि किस प्रकार से जो आज तैयारियां किया गया है, आज भव्य तरीके से इस्कॉन मंदिर में पूजा किया जा रहा है, भगवान कृष्ण के उपासना किया जा रहा है। आज गीता जयंती का दिन है। आज ही के दिन श्री कृष्ण ने श्री कृष्ण ने अर्जुन को था और हमने आपको तस्वीर भी दिखाया कि किस प्रकार से बड़ी संख्या में जो श्रद्धालु हैं उस iskcon temple में भगवान कृष्ण का उपासना कर रहे हैं, आरती कर रहे हैं। और हमने आपको पुजारी का भी सुनवाया, वो क्या कुछ कर रहे हैं इसको लेकर आपने सुना। आप बने रहे News4Nation के साथ।